Hello everyone, it's indeed inspiring to see you back again and अब हम बात कर रहे हैं Azure Architecture की। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ओपन किया है learn dot Microsoft dot com और उसके अंदर एक सब लिंक है और ये Architecture वाला पेज है। तो यहाँ पर हम पहले समझेंगे कि किस तरीके से Azure में हम कोई सॉल्यूशन बनाना चाहते हैं, चाहे वो वेब सॉल्यूशन हो या कोई भी दूसरी एप्लीकेशन हो, तो वो उसका Architecture कैसा हो सकता है, कुछ उसे समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जब भी आपको कुछ लर्न करना हो, सीखना हो, तो आप इस पर्टिकुलर लोकेशन में आ सकते हैं। यहाँ पूरा डॉक्यूमेंटेशन है, ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन है और यहाँ से आप सीख सकते हैं। यहाँ पे देखिए guidance for architecting solutions on Azure using established patterns and practices. तो जो ऑलरेडी स्टैब्लिश हो चुके हैं, यानी कि जो ऑलरेडी बहुत दिनों से काफ़ी सारे developers, काफ़ी सारे प्रैक्टिशनर्स यूज़ कर रहे हैं, तो ये उन्हीं को यूज़ करके बनाई गई डॉक्यूमेंटेशन है। यहाँ पे आप ब्राउज़ कर सकते हैं Azure आर्किटेक्चर्स को, आप क्लाउड बेस्ड प्रैक्टिसेस जो कॉन्सेप्चुअल प्रैक्टिसेस उसके कॉन्सेप्ट को यहाँ पे देख सकते हैं। और ये है हाउ टू गाइड, जहाँ पे आप ऑप्टिमाइजेशन, रिव्यू, वर्कलोड उसे देख सकते हैं और जो भी लेटेस्ट कुछ नया आता है उसे इस सेक्शन में देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किसी भी एप्लीकेशन के Architecture को अगर समझना है, पहले समझना होगा, उसी के बाद आप डिज़ाइन कर सकते हैं। So you can come over here and यहाँ पे आप वो चीज़ें देख सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे हमारे पास है design for cloud, principles of a well designed application, best practices in cloud application, responsible engineering, application design pattern. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि here we have so many options कि किस तरीके से हम एप्लीकेशंस डिज़ाइन कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट जो ऑप्शन है हमारे पास में वो है ऑप्टिमाइज योर वर्कलोड, यानी कि guiding tenets for your architecture, examine your workload. तो इसके ऊपर हम आएँगे एक एक करके। अभी हम थोड़ा सा एक इंट्रोडक्टरी लेवल पे कुछ चीज़ों को समझते हैं, ठीक है। चलिए, तो मैं एक आर्टिकल पे लेके जा रहा हूँ यहाँ पे जो कि गाइड है, और यहाँ पे हम शुरू करेंगे कि कुछ फंडामेंटल्स समझने की कोशिश करेंगे। ऑलराइट, तो हम इसी डॉक्यूमेंटेशन को रेफ़र करते चलेंगे, जहाँ पे रिक्वायरमेंट होगी हम कुछ चीज़ें फिर प्रैक्टिकली एक्सप्लोर करेंगे। That is how we will keep on moving. Alright, so यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, हम थोड़ा बेसिक समझ लेते हैं, अ, क्योंकि ये हमारे इनिशियल सेशंस में से एक है, तो थोड़े फंडामेंटल्स जाने भी ज़रूरी हैं। Okay, so this library of content presents a structured approach of designing applications on Azure that are scalable, secure, resilient and highly available. अब देखिए यहाँ पे ये चार जो वर्ड्स हैं, these four words are very important to understand. Scalable, scalable का मतलब ये होता है कि अगर आपके पास में एक CPU है तो आप एक CPU से बेसिकली आपकी रिक्वायरमेंट अब फुलफिल नहीं हो रही है तो आप इजीली अपने उस सिस्टम में दूसरा सीपीयू ऐड कर सकें। सो दैट मीन्स कि आपका जो सिस्टम है वो स्केलेबल है। तो जैसे कि ये आपने एक वर्चुअल एक सीपीयू यूटिलाइज कर रहे हैं और as and when required you are able to add up more number of CPUs. This basically shows the scalability. इसे हम कहते हैं scalability. ओके, तो एस सी ए scalability. तो क्लाउड जो है उसका एक ये प्राइमरी फीचर है कि कोई भी एप्लीकेशन जब आप क्लाउड में डिज़ाइन करते हैं तो वो क्या होती है, स्केलेबल होती है। सिक्योर वर्ड हम सभी समझते हैं, सिक्योर कैसे होता है इसके बारे में हम आगे जानेंगे। रेजिलिएंट, रेजिलिएंट का मतलब एक तरीके से अभी के लिए आप समझ सकते हैं कि जैसे अगर मान लेते हैं कि अ, किसी कारणवश किसी भी रीज़न से अगर इस सीपीयू में चलने वाला एक प्रोसेस जो है वो नहीं चल रहा है, मान लेते हैं सीपीयू ही डेड हो गया, ठीक है, तो अब क्या होगा? तो क्या अब पूरा सिस्टम जो है वो काम करना बंद कर देगा? तो ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो यानी कि यहाँ पर मान लेते हैं एक P1 प्रोसेस चल रहा था, तो इस P1 के लिए कोई बैकअप भी होना चाहिए। सो P1 hat मान लेते हैं, ये कोई बैकअप भी होना चाहिए। अगर ये प्रोसेस जो है बंद हो गया है तो एक P1 hat process जो है वो बेसिकली उस पर्टिकुलर वर्कलोड को हैंडल कर पाने वाला होना चाहिए। तो उसे हम फॉल्ट टॉलरेंट कहते हैं या रेजिलिएंट कहते हैं। एंड हाईली अवेलेबल। अब हाईली अवेलेबल का मतलब क्या है? हाईली अवेलेबल का मतलब ये है कि कभी-कभी हमारा जो डेटा होता है वो हमने स्टोर किया होता है एक सर्वर में, तो ये कोई कोई स्टोरेज सर्विस है। और अब सिमिलर एग्जांपल है, अब बेसिकली ये वाला जो सर्वर है वो एंगेज्ड है, बिजी है किसी और पर्टिकुलर रिक्वेस्ट को प्रोसेस करने में, and this server is not able to serve your request due to any reason and you want access to your data. तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी हम एक रेप्लिका बना लेंगे, डेटा की रेप्लिका बना लेंगे। अब जब रेप्लिका बना ली तो अब इससे क्या होगा, अब इससे बेसिकली ये होगा कि अगर ये सर्वर बिजी है तो आपको डेटा मिल जाएगा, कहाँ से आपको डेटा मिल जाएगा, इस दूसरे वाले सर्वर से। So it becomes easy that this server will respond back to you and you will get the data. तो ये हो गया हाई अवेलेबिलिटी। तो जो ये पूरा का पूरा डॉक्यूमेंटेशन है, यहाँ पे हम समझेंगे कि what is the approach of designing applications on Azure that are scalable, secure, resilient and highly available. अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन की तरफ। The cloud is changing how applications are designed and secured. Instead of monoliths, applications are decomposed into smaller decentralized services. अब देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे कही गई है। Instead of monoliths, applications are decomposed into smaller decentralized services. तो अब ये होता क्या है, मोनोलिथ्स क्या होता है एंड ये डिसेंट्रलाइज्ड या स्मॉलर सर्विसेज क्या होता है। तो एक डिक्शनरी मीनिंग हम समझते हैं मोनोलिथ्स का। तो I will just try to do something, मैं कुछ करने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे। अब देखिए ये मेरे पास में एक पेंसिल से मैं कुछ ड्रॉ कर रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक चीज़ ड्रॉ की, ओके, और दूसरी भी चीज़ ड्रॉ की, ये दो चीज़ें मैंने ड्रॉ कर दी, ठीक है। अब ये दो कोई चीज़ें हैं, कुछ स्ट्रक्चर हैं, ठीक है, ऐसे स्ट्रक्चर है, इनको मैंने वर्टिकली खड़ा करके रखा हुआ है। उसका एक रीज़न था, मैं चाहता था कि इन दोनों के ऊपर मैं कोई एक तीसरा स्ट्रक्चर जो है वो मैं खड़ा कर पाऊँ, और वो तीसरा स्ट्रक्चर मेरे पास में ये है। तो अब मुझे बताइए कि क्या ऐसे दो स्ट्रक्चर्स के ऊपर ऐसा तीसरा स्ट्रक्चर खड़ा किया जा सकता है? Maybe yes maybe no, depend करता है कि भाई किस तरीके से पोजिशनिंग की जा रही है, पर देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि ऐसे दो स्ट्रक्चर्स के ऊपर जो है मैं ऐसा कुछ खड़ा कर सकूँ, ओके। या फिर अगर आप देखेंगे कोई माउंटेन ही है या कोई ट्री है, तो एक ट्री का पूरा ट्रंक है, है ना, वो देखिए। तो ये जो मैं स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूँ, कौन से वाले स्ट्रक्चर्स की मैं बात कर रहा हूँ? मैं बात कर रहा हूँ ये वाले स्ट्रक्चर्स की, ये जो स्ट्रक्चर्स हैं, ओके, इनकी मैं बात कर रहा हूँ। तो ऐसे जो स्ट्रक्चर्स हैं इनका क्या फ़ायदा होता है, क्या यूज़ होता है? तो सबसे पहले तो इन्हीं स्ट्रक्चर्स को हम कहते हैं मोनोलिथ्स, ठीक है। पहले ये समझ लीजिए, M O N O mono L I T H S monoliths. अब देखो मोनो मतलब क्या होता है? मोनो, मोनो का मतलब होता है one, single, okay, S I N G L E single. तो मोनोलिथ्स मतलब सिंगल हुआ, ठीक है। तो क्या आप भी अभी सिंगल हैं? तो आप भी मोनोलिथ्स हैं, है ना। चलिए जोक से पार्ट। तो मोनोलिथ का मतलब होता है सिंगल। तो एक यहाँ पे जो लाइन कही गई है वो इस बारे में बता रही है कि the cloud is changing how applications are designed and secured instead of monoliths, यानी कि ऐसे कोई सिस्टम्स हैं जो मोनोलिथ्स, वो सिंगल अकेले ही काम करते हैं, सिंगुलर अकेले वे में काम करते रहते हैं, ठीक है। तो इंस्टेड ऑफ दैट, उसके बजाय applications are decomposed into smaller decentralised services. तो ये कहा गया है कि भाई हमें मोनोलिथिकल सिस्टम्स नहीं चाहिए, क्लाउड जो है वो क्या सपोर्ट कर रहा है, decomposed into smaller decentralised services. तो हमें स्मॉलर डिसेंट्रलाइज्ड, कि एक मोनोलिथ सिंगल स्ट्रक्चर ना हो, छोटे छोटे अलग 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 सिस्टम्स हो, ऐसे हमें चाहिए। इसका रीज़न है, इसके पीछे एक कारण है। उसका कारण पता है क्या है? उसके पीछे कारण ये है कि अब होता क्या है कि अगर एक सॉफ्टवेयर, एक सिस्टम जो है वो मोनोलिथिकल सिस्टम में है, तो कुछ इश्यू आ गए तो पूरी सिस्टम जो है वो काम करना बंद कर देगी। पर अगर स्मॉलर डिसेंट्रलाइज सर्विसेज हैं तो एक सर्विस में अगर इश्यू आए तो पूरा सिस्टम चलता रहेगा, पूरा का पूरा सिस्टम में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। उस सर्विस के लिए हम कोई हाई अवेलेबिलिटी कंपोनेंट मतलब पैरेलल कंपोनेंट चला देंगे, स्टैंड बाय रख लेंगे, दैट वी विल सी, वो हम कर लेंगे, या तो लोड ज़्यादा है तो लोड बैलेंसिंग कर देंगे। तो ये बेसिकली एक बेनिफिट होगा कि किसी एक सर्विस की वजह से पूरे के पूरे एप्लीकेशन सिस्टम को सफ़र करना नहीं पड़ेगा, दैट इज़ द बेनिफिट. तो स्मॉलर डिसेंट्रलाइज सर्विसेज यहाँ पे हमें चाहिए। नाउ इसका और बेनिफिट क्या है, देखो, these services communicate through APIs और बाय यूजिंग असिंक्रोनस मैसेजिंग और इवेंटिंग, ठीक है। अब यहाँ पे एक और वर्ड, तो हर एक वर्ड जो है फंडामेंटल्स में कुछ चीज़ें हमें समझने और सीखने की ज़रूरत है। अब देखो यहाँ पे वर्ड क्या है, असिंक्रोनस वर्ड है।
So now what does that mean? Asynchronous का मतलब क्या हुआ? तो अब देखिए असिंक्रोनस मतलब क्या हुआ कि अब मेरे पास कोई टास्क है, मान लेते हैं ये एक टास्क है, तो ये टास्क चल रहा है, ठीक है। जब तक ये टास्क ख़त्म नहीं होगा तब तक मेरा दूसरा टास्क जो है वो वेट करते रहेगा। फिर जब दूसरा टास्क ख़त्म होगा तभी मेरा तीसरा टास्क ख़त्म होगा। ओके, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ कि मेरे पास टास्क है मल्टीपल, तो ये जो टी वन टास्क है जब तक ये चल रहा है तब तक मेरा टी टू टास्क क्या है, वेटिंग स्टेट में है, ये वेट कर रहा है। उसी तरीके से जब तक टी टू जो है वो काम कर रहा है तब तक टी थ्री वेटिंग स्टेट में है। इसे हम कहते हैं synchronous, S Y N C H R O N O U S, synchronous, ठीक है। सिंक्रोनस टास्क हो गए, प्रोग्रामिंग में होते हैं, ठीक है। अब, अब देखो, ठीक है, अब देखो अगर ऐसा कुछ पॉसिबल हुआ कि टी वन टी टू जो है पैरेलली काम कर सकते हैं, तो T one and T two are W O R working और getting executed, E X E C U T D executed, P A R A L L E L Y parallelly, okay. तो अगर वो इन पैरेलल एग्जीक्यूट हो रहे हैं तो बेसिकली ये क्या हो जाएगा, ये असिंक्रोनस हो जाएगा। This will basically be asynchronous, ठीक है, S Y N C H R O N O U S. तो देखो इसके, इसमें क्या है, अगर कुछ रिएक्टिव टास्क हैं तो वहाँ पे सिंक्रोनस होना चाहिए। अब हमारे केस में जो है वो असिंक्रोनस चलेगा। तो यहाँ पे क्या लिखा है कि these services communicate through APIs और बाय यूजिंग असिंक्रोनस मैसेजिंग और इवेंटिंग, ओके इवेंटिंग। तो application scale horizontally and adding new instances as per demand. तो जो मैं शुरुआत में बता रहा था कि जैसे जैसे हमें नंबर ऑफ सी पी यूज़ चाहिए या उन्हें हम इंस्टेंस क्या दें, एक इंस्टेंस से काम नहीं चल रहा है, मुझे दूसरी चाहिए, तो हॉरिजॉन्टल वे में मैं दूसरी इंस्टेंस ले आऊँगा, फिर तीसरी ले आऊँगा, फिर चौथी ले आऊँगा, फिर पाँचवीं ले आऊँगा, तो हॉरिजॉन्टली स्केलेबल है। तो this is how basically this particular approach we are discussing. आगे देखते हैं, this trend brings new challenges. तो ये तो बात है, जैसे जैसे हम कुछ नया करते हैं तो नए चैलेंजेस आते हैं। और चैलेंज क्या होगा? चैलेंज ये होगा कि एप्लीकेशन स्टेट्स आर डिस्ट्रीब्यूटेड। तो मोनोलिथिक में क्या था, सेंट्रलाइज था, एक जगह था। जब हम डिसेंट्रलाइज्ड की बात कर रहे हैं मतलब सेंटर एक जगह पे नहीं होगा, डिस्ट्रीब्यूटेड होगा, अलग अलग जगह पे होगा। Operations are done in parallel and asynchronously. तो अलग अलग मशीन्स में बहुत सारे ऑपरेशंस चल रहे हैं, पैरेलल में चल रहे हैं और असिंक्रोनस चल रहे हैं। ऐसा नहीं है कि कोई वेट कर रहा है दूसरे के ख़त्म होने का। तो इस वजह से यहाँ पे जो भी हम एप्लीकेशंस बनाते हैं they must be resilient. Resilient मतलब क्या है, फॉल्ट टॉलरेंट होनी चाहिए, कोई इश्यू आ गया तो उसे हैंडल करने वाली होनी चाहिए। उसके बाद malicious actors continuously target applications, ये दूसरा है कि कुछ ऐसी अनवांटेड मलिशियस एक्टिविटीज़ जो हैं वो एप्लीकेशंस को कंटिन्यूसली टारगेट करते रहते हैं, तो उससे भी प्रिवेंट होना चाहिए, सिक्योर होना चाहिए। And deployments must be automated and predictable. तो डिप्लॉयमेंट के में क्या चैलेंज है कि ऑटोमेटेड होना चाहिए और प्रेडिक्टेबल होना चाहिए।
And the last here thing is कि मॉनिटरिंग एंड टेलीमेट्री, कि हम एप्लीकेशन मॉनिटरिंग कर सकें, मेजरिंग कर सकें। This is again important in order to get the insight of the whole system. So we need to check the performance of the software as well as how much hardware is being utilized and, uh, how much network bandwidth is utilized, how much, uh, what kind of peak performance the software is giving. तो इन चीज़ों का भी ध्यान रखना ज़रूरी है। तो क्विकली हम समराइज़ कर देते हैं। यहाँ समराइज़ में यहाँ टेबल दिया भी हुआ है कि we have traditional on premises applications, we have modern cloud. तो ट्रेडिशनल ऑन प्रीमाइसेस जो है, अब ऑन प्रीमाइसेस का मतलब क्या होता है, आप ऑफिस में बैठे हुए हैं और वहाँ पे काम कर रहे हैं, उसे हम ऑन प्रीमाइसेस कहते हैं। और उसी के ऑपोजिट जो होता है वो मॉडर्न क्लाउड होता है। मॉडर्न क्लाउड में क्या होता है कि जो हम अभी बात कर रहे हैं Azure की बात करें या फिर कोई दूसरे क्लाउड हो गए, पैरेलल में AWS है या फिर GCP है, वो मॉडर्न क्लाउड हो गए। तो, अ, ट्रेडिशनल ऑन प्रीमाइसेस में मोनोलिथिक है, यहाँ पे डीकम्पोज्ड है, डिज़ाइन फॉर प्रेडिक्टेबल scalability यानी कि लिमिटेड scalability हो सकती है, प्रेडिक्टेबल है। यहाँ पे इलास्टिक scalability है, देखिए ह्यूज डिफरेंस, इलास्टिक मतलब फ्लेक्सिबिलिटी है, जितना आप चाहते हैं उतना स्केलेबल कर सकते हैं। रिलेशनल डेटाबेसेस जनरली यूज़ होते हैं, यहाँ पे पॉलीग्लॉट परसिस्टेंस है। अब पॉलीग्लॉट मतलब क्या हुआ कि रिलेशनल तो यूज़ कर ही सकते हैं, पर आप नॉन रिलेशनल भी यूज़ कर सकते हैं। आप नो सीक्वल डेटाबेसेस यूज़ कर सकते हैं, ग्राफ डेटाबेसेस यूज़ कर सकते हैं, आप स्पेशियल डेटाबेसेस यूज़ कर सकते हैं। So we have lot of file systems and storages solutions over here. Synchronise processing होती है ट्रेडिशनल प्रीमाइसेस में, यहाँ पे असिंक्रोनस प्रोसेसिंग होती है। डिज़ाइन टू अवॉइड फेलियर्स, यहाँ पे एम टी बी एफ यूज़ होता है। डिज़ाइन टू, uh, फॉर फेलियर, यहाँ पे एम टी टी आर होता है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे ओकेजनली लार्ज अपडेट्स किए जाते हैं और यहाँ पे फ्रीक्वेंट स्मॉल अपडेट्स चलते ही रहते हैं। मैनेजमेंट मैनुअल रहता है नॉर्मली और यहाँ पे ऑटोमेटेड सेल्फ मैनेजमेंट पे चलता है। स्नोफ्लेक सर्वर्स रहते हैं यहाँ पर, स्नोफ्लेक एक Architecture है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और इधर के केस में इम्यूटेबल इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, ठीक है, immutable infrastructure. So this was a little basic about, uh, to get started with, uh, the Azure architectures. तो आइए आगे आने वाले सेशंस पे हम और डिटेल में समझेंगे। If you have any queries, questions on any terminology, any jargon, you can write it in the comment box. We will be happy to answer your questions. Thanks for watching. Do like and share.